सर नमस्कार।
सत साहेब।
सर क्या शुभ नाम है आपका?
Sursingh दास।
सर कहाँ से आए हैं आप?
अल्मोड़ा जिला सल्ट क्षेत्र से।
सर आप sant rampal जी महाराज से कब जुड़े?
मैं सदगुरु rampal जी महाराज से 2013 में जुड़ा हूँ।
सर sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
मैं पहले बचपन से ही हनुमान जी की पूजा करता था, हनुमान चालीसा का पाठ करता था। उसके बाद जब बड़ा हुआ तो जैसे घर में होता है देवी देवताओं की, भूतों की पूजा वही करता था। उसके बाद भी मैंने क्या कहते हैं, ब्राह्मणों ने बताया कि आप पर कोई ये ग्रह लगे हुए हैं, शंकर की पूजा करो, देवालय में जाकर के शिवलिंग में जल चढ़ाओ, पत्र डालो, वह भी पूजा करता रहा काफ़ी देर, उसे भी कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। उसके बाद संत मुझे बताया गया कि भाई आप सत्संग में जाइए, तो मैं हंसादेश जो सतपाल महाराज का एक आस वो चलता है, संस्था चलता है, वहाँ गया। वहाँ भी मैंने सत्संग सुना और मैं वहाँ तैंतालीस साल तक जुड़ा रहा। वो जो क्रियाएं बताते हैं, जो वो भक्ति बताते हैं, वो कहीं भी शास्त्रों में प्रमाणित नहीं है। मनमुखी साधना बताते हैं, दो दो ढाई ढाई घंटा तीन तीन घंटा बैठ करके क्या कहते हैं अभ्यास कराते हैं, नाम देते हैं, क्रियाएं देते हैं, पर उससे कोई फ़ायदा लाभ नहीं होता है। फिर उसके बाद मुझे कोई शांति नहीं हुई, मेरे मन के अंदर किसी प्रकार का यह नहीं हुआ कि मैं भक्ति कर रहा हूँ। मन में तो सोचता था कि भक्ति कर रहा हूँ, परंतु मैं हर प्रकार से दुखी रहता था, परेशान रहता था, आर्थिक तरह से, शारीरिक तौर पर से, पारिवारिक तौर से मैं परेशान रहता था। फिर मैं सोचता था मैं भक्ति कर रहा हूँ और फिर भी मैं परेशान हूँ। तो मुझे भगत खुशालदास जी मिले मुझे, उन्होंने कहा भगत जी आप ज्ञान गंगा पुस्तक लीजिएगा, उसके अंदर देखिएगा, उसको पढ़िएगा, समझिएगा, अगर आपकी समझ में आए तो फिर आगे आप हमें बताना।
सर आप sant rampal जी महाराज की शरण में कैसे आए?
मैं सदगुरु rampal जी महाराज के चरणों में ज्ञान गंगा पुस्तक पढ़ने के बाद आया हूँ। और मैंने वो ज्ञान गंगा जब पुस्तक पढ़ी, पहले तो मुझे कुछ अटपटा सा लगा, परंतु जब ध्यान से उसको बार बार देखा, उसके अंदर भगत जी ने बताया था कि sadhna channel में, आस्था channel में प्रोग्राम आता है, वो भी देखता रहा। धीरे धीरे जब मेरी समझ में आया कि वास्तव में ये जो परमात्मा के बारे में वाणियाँ बोली जा रही हैं, kabir परमेश्वर की वाणियों को बोलते हैं और वो दिल को बहुत छू जाती हैं।
तो मुझे एक आकर्षण हुआ। मैं उसको रोज़ देखता रहा, रोज़ सुनता रहा सत्संग को, प्रोग्राम को। फिर मैंने प्रार्थना की भगत जी से, खुशहाल दास जी से कि मुझे आप गुरु जी की शरण में ले चलिए। फिर उन्होंने मुझे कहा कि आप चलिए एक दिन। फिर मैं श्री सदगुरु rampal जी महाराज के ashram जो satlok बरवाला हिसार में है, वहाँ गया। वहाँ जा कर के पहले तो मेरी वैसी ही कल्पना थी, शायद जहाँ जैसे हर जगह आश्रमों में जाते हैं वैसे ही होगा, परंतु वहाँ जाते ही मैंने जब गेट पर देखा, वहाँ के भक्तों का भाव देखा, प्रेम देखा, तो मेरे मन में ये तसल्ली होगी वास्तव में मैं सही जगह पर पहुँच गया हूँ। जब अंदर जा कर के मैंने ये सोचा था कि शायद मैं देखूँगा कि कैसा है, क्योंकि मैं इतने साल वहाँ सतपाल महाराज के वहाँ गया तो वहाँ अलग-अलग प्रकार का अलग-अलग ढंग से वो होता था। कहीं पर लाइन अलग है, किसी की लाइन अलग है। मैं ये सोचता था यहाँ भी ऐसे ही होगा, परंतु वहाँ जा कर के जब देखा तो वहाँ जा कर के तो मेरा मन परमात्मा के चरणों में बहुत ही वो हो गया। मैंने कहा वास्तव में मैं सही जगह पर पहुँच गया हूँ। मेरा इतना जीवन बेकार गया आज तक, इतना जीवन मैंने सारा बेकार कर दिया भगवान के नाम पर। फिर मैंने भगत जी वहाँ जा कर के भगत से कहा कि मैंने नाम दान लेना है।
सर, आपने हंसादेश में कितने साल तक भक्ति की?
मैंने वहाँ सन मैं करीब तैंतालीस या चौवालीस साल वहाँ रहा उस संस्था के अंदर, और उनका हर प्रकार से जैसा वहाँ प्रोग्राम होता था वहाँ जाता रहता था, सेवा भी करता था, परंतु मुझे कोई लाभ नहीं हुआ वहाँ का। मेरे मन में कोई संतुष्टि नहीं हुई, क्योंकि वो जो भक्ति बताते थे, जब बाद में हमने सत्संग सुना, जब देखा कि कोई प्रमाणित है ही नहीं, वो नाम जो देते हैं, जो वो क्रियाएं बताते हैं, वो किसी शास्त्र में प्रमाणित है ही नहीं, तो इसलिए वो मेरा वहाँ से जो है मन हट गया। फिर फिर मैंने वहाँ जाना ही बंद कर दिया। जब से मैंने ज्ञान गंगा पुस्तक पढ़ी और sadhna channel पर सदगुरु श्री rampal जी महाराज का प्रोग्राम देखा, तब से तो मैंने वो बिल्कुल ही sadhna छोड़ दी। फिर मेरा बस एक ही था कि कब मैं परमात्मा से नाम लूँ, मुझे सत्य नाम जो है जिसके बारे में शास्त्रों में बताया गया है, वह सतनाम का बोध कैसे हो। तो यही लगन थी मेरे अंदर। तो मैं वहाँ बरवाला जब गया, मुझे नामदान मिला। वास्तव में तब मुझे पता चला, क्योंकि पहले ये शंकाएँ थी लोग कहते थे कि जो लोग वहाँ जाते हैं वो देवी देवताओं की भक्ति नहीं करते, परंतु वहाँ जाने के बाद ही मुझे वास्तव में पता लगा कि वहाँ तो देवी देवताओं की वास्तविक भक्ति बताई जाती है। ब्रह्मा, विष्णु, महेश, दुर्गा, सब गणेश, सबकी वास्तविक जो नाम है वो भक्ति बताई जाती है। कोई भक्ति को छुड़वाती नहीं है। वहाँ तो भक्ति बताई जाती है जो वास्तविक भक्ति है, जो शास्त्रों में वर्णित है। तो इसी तरह से मैं वहाँ भक्ति परमात्मा के चरणों में लगा।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ मिले?
सबसे पहला लाभ तो मुझे यह मिला कि जो मनुष्य जीवन हमें मिला हुआ है ये परमात्मा की भक्ति के लिए मिला हुआ है, लोक चौरासी के बंधन को काटने के लिए मिला हुआ है। तो सबसे प्रथम, सबसे बड़ा लाभ मुझे वहाँ भक्ति मिली और मेरे मन को शांति मिली। ये संसार की जो भटकना है, कोई कहीं भाग रहा है, कोई कहीं भाग रहा है, कोई क्या कहते हैं तीर्थों में भ्रमण कर रहा है, अनेक प्रकार के भ्रमित हो रहे हैं लोग, मुझे उन भ्रमणाओं से बचा दिया। सबसे पहला लाभ तो मुझे ये हुआ। और दूसरा लाभ मुझे सद्भक्ति मिली और मुझे शारीरिक सुख मिला, मेरे मन में संतुष्टि हुई। सबसे बड़ा जो धन है संतोष का, वो मिले मुझे। और परमात्मा की तरफ से सब लाभ हैं। मेरा परिवार सुखी है, मैं सुखी हूँ, मेरे बच्चे सुखी हैं और कोई मुझे ज़्यादा कोई इच्छा नहीं, क्योंकि परमात्मा ने दे रखा है। समय कट रहा है, आराम से दाल रोटी मिल रही है, इसमें संतुष्टि है। क्योंकि ये हमारी हवस की खोपड़ी तो बड़े-बड़े राजा महाराजाओं की भी नहीं पूरी हुई, हमारी तो केवल इतना ही चाहिए कि जितना जिसमें कुटुंब समा जाए।
सर, पहले आप हंसादेश पंथ से जुड़े हुए थे, अब आपने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ले ली है। सर, ऐसा कहा जाता है कि गुरु नहीं बदलना चाहिए, गुरु बदलना पाप होता है। सर, क्या कहना चाहेंगे?
कहा गया है कि गुरु करिए दस और पांचा, जब तक गुरु ना मिले सांचा। दत्तात्रेय ने बताते चौबीस गुरु किए थे, जबकि एक गुरु करने के बाद उनको अगर संतुष्टि नहीं हुई, जैसे एक वैद्य के द्वारा हमारा इलाज नहीं होता है तो हम अन्य डॉक्टर वैद्यों के खोज करते हैं जहाँ से हमारी बीमारी ठीक होती है। इसी प्रकार से जो हमारे अंदर ये जीव के अंदर जन्म मरण का रोग लगा हुआ है, जो उस बीमारी को काटे, सदगुरु वैद्य वचन विश्वास है नहीं, संयम यौन विषय कर आशा। ये तो जो हमारे अंदर जो जन्म और मरण का जो जीव के अंदर रोग लगा हुआ उसको सदगुरु ही काटते हैं। और श्री संत रामपाल जी महाराज वो दवाई देते हैं, वो नाम देते हैं, वो विधि बताते हैं जिसके द्वारा यह जीव जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो सकता है।
सर, जहाँ से पहले आप जुड़े हुए थे हंसादेश पंथ से और अब आपने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली है, तो सर हंसादेश पंथ और संत रामपाल जी महाराज के ज्ञान में आपको क्या भिन्नता मिली?
पूरी भिन्नता ही है, क्योंकि हंसा देश के अंदर कोई शास्त्र का प्रमाण नहीं है और श्री तत्वदर्शी संत सदगुरु rampal जी महाराज जो भी ज्ञान देते हैं वो सारे शास्त्र प्रमाणित ज्ञान देते हैं। इसीलिए यह ज्ञान सबसे उत्तम ज्ञान है। और हंसा देश के अंदर तो केवल एक परंपरा चली हुई है, वहाँ सच्चा ज्ञान नहीं है, कोई शास्त्रों का कोई आधार नहीं है। वहाँ भी वही क्रियाएं हो रही जैसे अज्ञानी लोग करते हैं, श्राद्ध निकालना, तर्पण करना, भूत पूजा करना, तो वो सच्चा ज्ञान कहाँ से होगा? क्योंकि वो शास्त्रों में कोई वर्णित है नहीं। जैसे हमारे चार वेद वो शास्त्र हैं, श्रीमद् भगवद गीता शास्त्र है, उसमें जो प्रमाणित है वही सच्चा ज्ञान है। बाकी जो अन्य शास्त्र हैं ये उनके अपने अनुभव हैं, ये उनका अपना सिद्धांत है, वो कोई शास्त्र नहीं माने गए हैं।
सर आप सर आप उन्नीस सौ सड़सठ से हंसादेश पंथ से जुड़े, आपने लगभग 43 साल तक हंसादेश पंथ से जुड़े रहे और फिर आपने 2013 में संत rampal जी महाराज से नाम दीक्षा ली और 2014 में बरवाला की घटना घट जाती है, उसके बाद संत rampal जी महाराज जेल में चले गए। तो सर आपको कभी ये शंका नहीं हुई कि आपने एक ऐसे संत से नाम दीक्षा ले ली जो आज जेल में है?
हमें तो बहुत खुशी होती है कि हमारे परमात्मा हमारे कारण, हम अज्ञानी जीवियों को जीव के कारण कष्ट सहन कर रहे हैं। हालांकि ये संसार के लिए कष्ट है, उनके लिए कष्ट नहीं है। वो तो सारे संसार का उद्धार करने के लिए आए हैं, वो जेल में नहीं है। जेल में तो ये हम हैं, लख चौरासी के जीव जेल में हैं। तो लख चौरासी जेल में सारे जीव फंसे हुए हैं और परमात्मा तो श्री kabir देव स्वयं श्री rampal जी महाराज के रूप में इस जीव को चौरासी लाख योनियों के जेल से छुटाने के लिए आए हुए हैं। देखिए सर, कहते हैं जब रोशनी आती है तो उल्लू की आंखें बंद हो जाती हैं। जब ज्ञान की रोशनी फैलती है तो जितने भी ये अंधे हैं, उल्लू है, चमगादड़ हैं, इनको दिखाई नहीं देता। ये रात के अंधेरे में ही देखते हैं, रोशनी में नहीं देखते हैं। ठीक ऐसे ही आज जो संत, जो परमेश्वर परमात्मा सारे अज्ञान को मिटा रहे हैं, असुर से सुर बना रहे हैं, दानव से मानव बना रहे हैं, ऐसे संत को, ऐसे महापुरुष को वो जेल में डाल रखे हैं। परंतु ये बहुत ही अन्याय है। ये सच्चाई को कभी दबा नहीं सकते हैं। सच्चाई कुछ दिन रुक सकती है बेशक, परंतु हमें तो यह लगता है कि परमात्मा जब से जेल में गए तब से चाहे लोगों ने बुरे तरह से सुना है, परंतु हरेक ने श्री सदगुरु rampal जी महाराज का नाम सुना है, channel में, टीवी में, रेडियो में। मैं तो कहता हूँ उन्होंने नाम सुना है तभी उन जीवों का कल्याण हो, परमात्मा उनके बुद्धि को सही दिशा की ओर लगावे।
सर, संत rampal जी महाराज से जुड़ने से पहले क्या आप किसी प्रकार का कोई नशा करते थे?
हाँ, मैं पहले बीड़ी पीता था, सिगरेट पीता था, तंबाकू पीता था, कभी-कभी किसी के संगत में बैठ कर के शराब का भी सेवन करता था और मांस का भी भक्षण करता था। मैं इंसान नहीं था, मैं उस समय दानव था, मानव नहीं था, मैं दानव था। और जब मैं सदगुरु rampal जी महाराज की शरण में आया तब से मेरे ये सारे नशे छूट गए, अपने आप ही छूट गए, घृणा हो गई मुझे। मैं अब इनकी संगत में जो आदमी रहता है, जो इनका आ, सेवन करता है, मैं उससे कोसों दूर हो जाता हूँ। फिर
सर, ये आप में इतना बदलाव कैसे आया? पहले आप बहुत सारा नशा करते थे, आपने एकदम नशा छोड़ दिया और अब आपको इन चीज़ों से इतनी नफरत हो गई है कि जो व्यक्ति नशा करते हैं उनसे भी आप दूर बैठते हैं, उनके बीच में भी नहीं बैठते। सर, ये बदलाव कैसे आया?
मैं तो इसको परमात्मा का चमत्कार मानता हूँ और जो वो नामदान देते हैं उसका प्रभाव मानता हूँ। क्योंकि वैसे तो बहुत कुछ बार सोचा कि ये नहीं करना है, वो ऐसा नहीं करना है, परंतु मैं छोड़ नहीं पाया। परंतु जब से नामदान लिया तब से उस उस नाम की शक्ति है या गुरु महाराज जी का चमत्कार है, वो स्वयं उससे घृणा हो गई।
सर, अमूमन देखा जाता है कि जो नशे के आदी जो लोग होते हैं वो नशा नहीं छोड़ पाते हैं। सरकार भी इसके लिए बहुत सारी योजनाएँ चलाती हैं, नशा मुक्ति केंद्र खोले जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों का नशा नहीं छूटता है। सर, आखिर संत rampal जी महाराज ऐसा क्या ज्ञान देते हैं, ऐसी क्या बातें बताते हैं कि जो श्रद्धालु उनसे जुड़ते हैं वो नशा छोड़ देते हैं?
कहा गया है, तरु कोठर में बसे विहंग, तरु काटे मरे न जैसे, साधन करिए विचारहीन तब मन शुद्ध होए ना कैसे। जब साधन ही हम विचारहीन करेंगे, मन हमारा शुद्ध कैसे होगा? क्योंकि ये जो प्रवृत्ति है मन की है, और परमात्मा जो है जो मंत्र देते हैं, जो नामदान वो तभी देंगे, उसके अंदर कुछ मर्यादाएं हैं, उन मर्यादाओं का जब पालन करेंगे तभी हम उसका लाभ ले पाएंगे। अगर हम मर्यादाओं को भंग भंग कर देंगे तो उसका जो लाभ है वो हमें नहीं मिलेगा।
सर, पहले आप हंसादेश पंथ से जुड़े हुए थे, वहाँ पर है कि आपने चौवालीस साल तक उनके द्वारा दी गई भक्ति की, उससे आपको कोई लाभ नहीं मिला। सर, जो लोग आज भी हंसादेश पंथ से जुड़े हुए हैं उन लोगों को सर आप क्या संदेश देना चाहेंगे, उनको क्या कहना चाहेंगे?
मैं उनसे प्रार्थना निवेदन करना चाहता हूँ कि यह बार बार मनुष्य शरीर नहीं मिलता है।
और एक बार आप यहाँ आकर के देखिए, गुरु महाराज जी का सत्संग देखिए, ज्ञान गंगा पुस्तक मंगा के आप पढ़िए। आज पढ़ा लिखा समाज है, आज कोई अनपढ़ नहीं है, और उस पर विचार कीजिए और अपना अमूल्य जीवन जो है इसको व्यर्थ मत जाने दीजिए। सती भक्ति जो शास्त्रों के अनुसार है उसको प्राप्त कीजिए और अपना कल्याण करवाइए, अपने परिवार का कल्याण करवाइए। वैसे नहीं आ सकते हो तो किसी दुख के कारण से भी तब भी आइए, एक बार दर्शन करके देखिए, वहाँ के माहौल को देखिए कि वहाँ किस प्रकार का माहौल है, कैसे भक्त लोग हैं, क्या वहाँ भक्ति दी जाती है। एक बार मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ सभी भाई बहनों से कि आप एक बार अवश्य श्री सदगुरुदेव श्री rampal जी महाराज का सत्संग सुनिए और उनसे नामदान लेकर के अपना कल्याण करवाइए।
सर, आखिर श्रद्धालु संत rampal जी महाराज से ही नाम दीक्षा क्यों ले? इसके पीछे क्या कारण है कि संत rampal जी महाराज से ही नाम दीक्षा लें वो?
ऐसा है, गुरु महाराज जी जेल में जरूर हैं, परंतु आज परमात्मा ने ऐसी कृपा हम लोगों के ऊपर की है कि जगह जगह हर स्टेट के अंदर, हर ज़िले के अंदर नामदान केंद्र खोल दिए हैं। पहले तो केवल एक बरवाला में नामदान दिया जाता था, परंतु मालिक ने आज ऐसी दया की है कि हर जगह नामदान केंद्र खोले हुए और जो सात चालीस से आठ चालीस तक जो sadhna channel पर प्रोग्राम आता है, उसके नीचे एक पीली पट्टी चलती है, उसमें नंबर दिए हुए हैं। उन नंबरों पर कांटेक्ट करके वहाँ से आप ज्ञान गंगा पुस्तक भी मंगा सकते हैं अपना नाम पता दे करके, और वहाँ फ़ोन कर सकते हैं कि कहाँ से हम नामदान लें, हमारा क्षेत्र ये पड़ता है, तो आप भक्तों को जो है वहाँ से पूरी सूचनाएं मिल जाएंगी।
सर, आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज को तो यही संदेश क्या देना है, मेरी तो प्रार्थना है, मैं संदेश के लायक भी नहीं हूँ। मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप ज़रूर इस मानव जीवन का कल्याण करिए, नामदान लीजिएगा और श्री सदगुरु rampal जी महाराज के चरणों में आकर के अपने जीवन को कृतार्थ कीजिएगा और इस मनुष्य जीवन को सार्थक बना करके लख चौरासी के बंधन से मुक्ति होने का प्रयास कीजिएगा।
सर, अभी आप संत rampal जी महाराज को परमात्मा कहकर संबोधित कर रहे थे। देखिए सर, जो भी संत rampal जी महाराज की शरण में जाता है उनको परमात्मा बोलने लग जाता है, उनके महिमा के गुणगान करने लग जाता है। सर, क्या कारण है?
ऐसा है, परमात्मा अपना ज्ञान स्वयं देते हैं। अगर हम किसी भी चीज़ का ज्ञान प्राप्त करते हैं तो वह स्वयं आकर के ही वो ज्ञान जब सामने होगा तभी उसका ज्ञान मिलता है। उदाहरण के लिए अगर हम गाय का ज्ञान ज्ञान जानना चाहते हैं तो उसके फोटो से ज्ञान नहीं होगा, जब गाय सामने होगी तभी उसका ज्ञान होगा। ठीक ऐसे ही पूर्ण परमात्मा जब सामने होते हैं तो उनका प्रभाव होता है और तभी हमारा ये मन मानता है कि वास्तव में ये पूर्ण परमात्मा है। क्योंकि जो kabir देव भगवान आज से 600 वर्ष पहले जो लीला करके गए हैं, उसमें भी लोगों ने नहीं माना था उनको। उसमें तो उनका तिरस्कार किया था, धारणा कहा था, अशिक्षित कहा था, अछूत कहा था। और उन्होंने अपने समय में कैसी वाणियाँ बोल करके इतने शिष्यों का उद्धार किया, इतने मनुष्य का उद्धार किया। और वही पूर्ण परमात्मा इस समय श्री सदगुरु rampal जी महाराज के रूप में प्रकट हुए हैं।
सर, संत रामपाल जी महाराज के बारे में बहुत सी बातें ऐसी बताई जाती है, जैसे कि संत रामपाल जी महाराज के बारे में ऐसा कहा जाता है कि संत रामपाल जी महाराज अपने सत्संगों में सभी धर्मगुरुओं के बारे में बोलते रहते हैं, उनकी निंदा करते हैं। सर, आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
सर, परमात्मा के बारे में ऐसा कहना बहुत ही अनुचित है। सदगुरु rampal जी महाराज किसी की निंदा नहीं करते, जो वास्तविकता है वो बताते हैं। जो धर्मगुरु जैसा ज्ञान देते हैं उनके शास्त्रों को पढ़ करके दिखाते हैं कि ये ऐसा ज्ञान देते हैं, और वो किसी की निंदा नहीं करते। निंदा तो वो होती है जो वास्तविकता वास्तविकता से दूर हो, निंदा उसको नहीं कहते हैं। मान लिया जाए मैं जुहारी हूँ, अगर मुझे जुहारी कहा जाए तो वह निंदा नहीं है। वास्तव में परमात्मा के बारे में श्री सदगुरु rampal जी जो बताते हैं वह शास्त्रों का प्रमाण देते हैं, किसी की निंदा नहीं करते हैं। ये जो लोग कहते हैं कि वो निंदा करते हैं, ये उनकी धारणाएं व्यर्थ हैं, गलत हैं। इसको मैं नहीं मानता हूँ और नहीं समाज को मानना चाहिए, क्योंकि सुनाई सुनाई बात पर एक दूसरे की बात को सुन करके लोग कहते हैं कि वो निंदा करते हैं, जबकि वो शास्त्रों का प्रमाण देते हैं। rampal जी महाराज, सदगुरु rampal जी महाराज शास्त्रों के अनुसार जो भक्ति है उसको बताते हैं। अन्य जो धर्मगुरु हैं उनकी जो है मनमाना आचरण बताते हैं, मनमानी भक्ति बताते हैं, जो शास्त्रों में कोई प्रमाणित नहीं है। जैसे गीता के अंदर भी कहा गया है कि जो मनमाना आचरण करते हैं उनको ना तो कोई सुख होता है, ना कोई उनकी सिद्धि होती है, और ना ही उनको सुख मिलता है, ना ही उनको कोई फ़ायदा होता है। इसलिए जो सदगुरु rampal जी महाराज जो शास्त्रों के अनुसार ज्ञान देते हैं वही सद्भक्ति है और वो किसी की निंदा नहीं करते।
सर, आप उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं और आपने उत्तराखंड से इतनी दूर हरियाणा में जाकर के संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा क्यों ली?
क्योंकि मुझे यहाँ सारे उत्तराखंड में, जबकि उत्तराखंड को माना जाता है कि देवी भूमि है, परंतु आज यहाँ देवी भूमि नहीं है, यहाँ सद्भक्ति नहीं है। यहाँ जिनको देवभूमि का पुजारी माना जाता है वो आज मांसाहार करते हैं, सुरापान करते हैं, झूठ बोलते हैं, छल और कपट करते हैं, शास्त्रों के अनुसार कोई भक्ति नहीं बताते हैं। और हरियाणा के अंदर हिसार जिला बरवाला एक ऐसा पवित्र स्थान है जहाँ पर श्री सदगुरु rampal जी महाराज ने अपना प्रचार क्षेत्र बनाया। वह बहुत बड़ा ही पुण्य तीर्थ है हिंदुस्तान के अंदर, दुनिया के अंदर। तो इसीलिए मुझे वहाँ जाकर के नामदान लेना पड़ा।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सत साहिब भगत जी, सत साहिब, सत साहिब।